आप सभी दिफेंस वारियर्स का वेलकम जोती धनानजव चंद्रमनिकंदन अली जेपी भट, सिधार्थ, मसकान, अली, गगन देशवाल, तो सभी फटा फट जितने भी हमारे एस्पेरेंट्स हैं, क्लास से लगतार जुड़ते जाईए, क्लास को आप सभी अपने तरब से लाइक और शेयर करिए, जिससे की और भी एस्पेरेंट्स क्लास से जुड़ सकें, तो शुरुवात कर लेते हैं, क्लास की, सबसे पहले अपने कुश्चन आपड़ी के साथ, तो कल की क्लास में मैंने आपको होमवर्ग दिया था कि, यू हैब तू आइटिफाइदा रैंक, ओके, तो यहाँ पर हमारे इंडिने एरफोर्स के एक सोल्डर दिख रहे हैं, अब इनके हम हैंड पर क्या सकते हैं, जो इस्ट्रिप लगी है, वो कौन सी रैंक है, आपको ये बताना है, चलिए, सभी के अंसर सा रहे हैं, वेरी गुड, धनरंजे को इसमें फ्लाइंग लेटिनेंट दिख रहे हैं, वाह, क्या बात है, और सभी, तो ज़्याद है तर बच्चों के अंसर आ रहा है, कॉर्पोरल रैंक आप दा इंडिनेट फोर्स, तो दा करेक्ट अंसर इस दी कॉर्पोरल, ओके, वैसे तो आप सभी कमिशन रैंक के बारे में तो अच्छे से जानते हो, नॉन कमिशन के बारे में भी आप जान लो, ठीक ह तो शुरुवात होती ही, लीडिंग क्राफ्ट्समैन की, फिर आपका कॉर्पोरल आता है, यानि कि इसको कहते हैं न, दो फीती, पूलिस वालों में भी आप देखते होगे, यहाँ पे लगाए रहते हैं वो, फिर आपका सारजेंट आता है, इसको हिंदी में हवल्दार कहत हैं हवल्दार कहते हैं, फिर आपका जे डबली ओ आता है, जूनिर वारेंट आफिसर, फिर आपका आफिसर वारेंट आफिसर, फिर आपका मास्टर वारेंट आफिसर, ठेक है, तो यह है आप वारेंट आफिसर, फिर मास्टर वारेंट आफिसर, इसके बाद आपका की अपने पहले इवेंट के साथ युद्धभ्यास 2022 कल रात 9.09 बजे आपके इसी चैनल पर हमने टोटल 4 वीडियो अपलोड की हैं ठीक है जिसमें एक्टरसाइज प्रस्थान है युद्धभ्यास है माला बार एक्टरसाइज है और अगनी मिसाइल के जितनी पिसीरीज है चारो सीरीज उनके बारे में डीटेल मैंने वीडियो बनाया है तो इसको आप देख लीजेगा साथी साथ उन वीडियो उसको लाइक करके शेर भी कर दीजेगा बात कर लेते हैं युद्धभ्यास की तो युद्धभ्यास एक्सरसाइज आप सभी जानते हो कि annually यह भारत और अमेरिका के आर्मी इसके बीच गंडट किया जाता है और इस बार इसका 18th edition आपका गंडट किया जा रहा है और कहां भे किया जा रहा है तो भारत के state उत्तराखण में कंडट किया जा रहा है काफी आपके समय से ये news आ रहे थी कि ये अब आपका October में होगा लेक अभ्यास के previous version की बात करें जिसको 2021 में आपका candidate किया गया था तो वो आपके America के Alaska में हुआ था ठीक है जहां पर हमारे Indian Army के जवान आपके गए हुए थे ये बार आपकी जो exercise है इसका main aim ये है कि दोनों देशों के बीच आपका best practices, tactics procedures कैसे हम improve कर सके United Nation के peace keeping force के जो हमारे जितने भी enforcement peace के होते हैं उस पर आपका आधारित रहने वाली है और दोनों देश एक साथ मिलकर अपने common objectives को achieve करेंगी और इस exercise में जो आपका युदभ ब्यास अब होने वाला है उसमें human and assistance defense, आपका disaster relief, HADR यह आपका कारे करेगा जिससे कि हम किसी भी आपके tough situation में अगर कोई natural disaster होता है न human search and rescue cooperation हो तो दोनों देश मिलकर इसमें बहतेरी तरीके से coordination कर पाएं और लोगों को relief दे सकें इस बार की exercise में इंडियन आर्मे की तरफ से awesome regiment आपका participate करेगी ठेक है तो देखिए लिखा है न US Army soldiers of 2nd brigade of the 11th airborne division and inner army soldiers from the awesome regiment will participate in their exercise ठेक है तो इसमें आपका integrated battle group के जितने भी task होते हैं जो United Nations की द्वारा mandate किये गए हैं उनको भी आपका conduct करवा जाएगा अब question आता है कि भारत और अमेरिका भीच में और कौन सी आपके exercise conduct हुआ करती हैं so there are various exercise which are held between India and America annually so these are the first one is the युद्ध अभ्यास भज्य प्रहार इस्पिटिंग कोब्रा संगम रेड फ्लैग and the exercise scope इंडिया तो ये exercise हम अमेरिका exercise आपका conduct किया करते हैं मेरे ख्याल से आपको अच्छे तरीके से युद्ध अभ्यास के बारे में पता चल गया होगा अब आगे बढ़ लेते हैं अपने next event के तरफ Green Mobility Initiative by the Indian Air Force तो देखिए Indian Army भी हमारी Green Initiative के तरफ काफी तेजी से काम कर रही है अब इसी प्रारूप में हमारी Indian Air Force भी कर रही है तो Indian Air Force ने आपके कारवन के footprint को reduce करने के लिए Government of India और Air Force ने आपका Green Mobility के induction को आपका जारी किया है जिसमें Indian Air Force ने 15th November 2022 को Tata, Nexon Electric Vehicles की fleet को अपने वायू सेना भवन जो कि आपका उनका मुख्याला है नई दिल्ली में अगर आपने देखा होगा तो ठीक है वहाँ पर इनकी fleet को इंडिक किया है तो देखिए Tata, Nexon आप देख सक रहे हो और ये electricity से आपकी चार्ज हो रही है और ऐसे आपके पूरी fleet हमारे Indian Air Force ने आपका बाई किया हुआ है इस मौके पर Air Chief Marshal विवेक राम चौधरी आपके मौझूद थे और टोटल आपके 12 ऐसे electric vehicles को जो है इंड़क करवा लिया गया है अब जितने हमारे पुराने vehicles होते हैं ठीक है जो कि आपके downgraded conventional vehicles हैं उनको replace करके उनको हटा कर e-vehicles को procure करना दिससे कि हमारा environment की सुरच्छित रहे और हमारी dependency fossil fuel से कम हो सके तो इस पर आपका सबसे ज़्यादा जोर है और ये कहा गया है कि augmentation of the e-vehicles ecosystem including installation of charging infrastructure at various air force bases is also planned तो जैसे देखी हमने total 12 आपकी गाणियां खरील ली हैं अब भी तो 12 बड़े कम होते हैं लेकिन शुरबात तो आपकी थोड़े से ही होती है और इनके charging point stations आपके लगाए जाएंगे Indian Army भी अपना लगा रहे हैं जैसे की हम अपने आपको convert कर सकेंगे Green Mobility Initiative के ताहर ओके चलिए class में आप सभी जोड़ते जाएं class को आप सभी like और share भी करिए and the next event is UK Prime Minister Rishi Sunak announces five new ships five new navy ships citing Russian threat तो कल UK के जो हमारे नए प्राइम निस्टर बने है Rishi Sunak उन्होंने announce किया कि Britain will spend 4.2 billion euro dollar that is 4.9 billion US dollar on five new navy ships to bloster security in the face of increased Russian threat इनके दोरह कहा गया कि देखिए Russia की troops आपकी Ukraine में बढ़ती जा रहे हैं और Russia के वज़ा से हमको भी दिक्कत हो सकती है क्योंकि Russia को Ukraine को आपका Britain support कर रहा है अब होता है न दुश्मन का दोस्त मेरा दुश्मनी रहेगा ठीक है इसलिए अब ब्रिटेन अपने आपके खेमे में जो है पांच नए आपकी Navy ships आप इंक्लूट करेगा जो कि आपके काफी हम कह सकते हैं कि next generation के technology पर बेज रहेंगी जिससे कि आपका ब्रिटेन चाहता है कि वो अपने सुरच्छा को और वे मजबूद कर सके रिसी सुनुक जो है अभी आप इस announcement को इंडोनेशा के बाली में इन्होंने announce किया है जहां पर आपका group of 20 G20 के आपकी बैठक चल लई है और चाहिए उक्रेन हुआ है चाहे आपका UK हुआ अमेरिका हुआ सभी चाह रहें कि G20 के मन जिसे हम रशिया को काड़ा संदेश दें अगला आपका question इवेंट वार्शिप प्रोडक्शन सुपरिटेंडेंट कॉनक्लेव WPS की कॉनक्लेव कल आपके कोलकाता वेस्ट बंगॉल में 15 गॉंबर को रखी गई जिसमें वाइस एड्मिरल किरन देशमूख कंट्रोलर वार्शिप प्रोडक्शन एन एक्विजिजिजन आपके शामिल थे वार्शिप प्रोडक्शन अभी हमको चाहिए साथ ही साथ क्या हमारे जो सम्मरीन से अभी के लेटेस्ट टक्नलोजी से आपके रिलेट करते हैं कि नहीं WPS कॉनक्लेव प्रोड़ाइड आ कॉमन फोरम आफ एक्सचेंज फॉर आइडियास यहां से आपने कवर कर लिया इसको और यह आपकी जो कॉनक्लेव है उसकी इस बार 60th anniversary थी कहां पी बनाई गई आपके कोलकाता दस बेंगॉल में इसको कंड़क्ट किया गया है नेक्स्ट इमेंट आपका इंडियान आर्मे बिल्ड इंफ्रास्रेक्चर फॉर 450 टैंक्स 22,000 एडिशनल टूप्स इन दा इस्टर लद्दाग तो देखिए चाइना के गतिविदी को बढ़ता देख अब इंडियान आर्मे काफी सजग हो गई है और इसी लिए लाइन आप एक्च्वल कंट्रोल में इस्टर लद्दाग सेक्टर में चाइना के अपोजिट भारत ने टोटल आपके 450 टैंक्स को हाउस करने के लिए यानि की रखने के लिए सुरच्छित और हमारे 22,000 टूप्स आसानी से डिप्लाइट हो से जाएं इसलिए उन्होंने 3D इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण कर लिया है और सोर्सेस आपके कह रहे हैं कि इंडियन आर्मी कोर आफ इंजिनियर हाज इंडुक्टेट न्यू लैंडिंग क्राफ इन बोथ इस्टन लद्दाग विच हैस गीवा हूज इंपिटूस तो पेट्रोलिंग कैबिल्टीज एंड इंडुक्शन इन मैन एंड माटेरियल दा असॉल्ट क्राफ कैन केरी 35 टूप्स और वन कीप्स विथ 12 मैन तो यहाँ पर आप इस इंफरस्ट्रक्शर को देख पा रहे हो जहाँ पर हम हमारी टूप्स आसानी से रह सकती है और यहाँ पर हम अपने टैंक्स को भी सुरच्छित रख सकते हैं तो यह देखिए कॉंकरीट का आपका बना रहता है जिसके अंदर आपके टूप्स भी रहेंगे आपके टैंक्स भी रहेंगे माल लिजे दुश्मन के तरब से आपका हमला होता है इंसाइल्स चलती हैं तो उसमें हमारी टैंक्स को कोई भी आपकी समस्या नहों पाए छती नहों और वो भेतेनी तरीकी से आपरेट कर सके इसलिए इस प्रकार के आपके बंकर्स जिसको हम कहते हैं वो बनाय जाते हैं और इंडियन आर्मी की इंजीनियर जो कोर है उनके दोरा बनाय गया है इंडियन आर्मी की इंजीनियर की जो चीफ है लेटन जनल हलिपार सिंग ने कल कहा है कि 3D printed permanent defense had been constructed for the first time by the इंडियन आर्मी core of engineer in the desert sector these defenses were trial tested against a range of weapons for small arms to the main gun T90 ठेक है तो हमारी troops आपकी secure रहे हैं इसलिए इसको किया गया है अगला आपका event भारत और बांगलादेश चे आपका related है इंडिया बांगलादेश border forces agree for cooperation in conflict resolving mechanism तो कल 18th आपकी inspector general border coordination conference दोनों देशों के बीच आपकी आज़ित करवाई गी जिसमें से जो भी हमारा border management है उसको हम कैसे resolve कर सके उसके process को कैसे simplify कर सके इस पर दोनों देशों ने बात की और इस बार की यह आपकी 18th meeting थी the 11th member BSF delegation was led up by the Atul Fulizi inspector general BSF, South Bengal Frontier, the BSF delegation consists of addressing IGBSF, North Bengal Frontier और सभी आपके हमारे जितने भी 8 delegates थे BSF के वो शामिल थे और उनों ने बताया कि दोनों देशों की सेमाओं को हम कैसे बहतर करें जिससे कि किसी भी तरीके की smuggling, illegal आपकी mining ना हो पाए और बहतरीन तरीके से दोनों अपने देश अपने border की तरफ अपने सुरचस को और भी मजबूत कर पाए तो यह थे आज कि आपके events और हमारे जो new channels हैं आप सभी उनको subscribe कर लिए जिससे कि जितने भी new notifications हैं वो आप तक पहुँच सकें हमारे courses में enroll होने के लिए आप सभी नीचे दिये गए link का use कर सकते हैं जहाँ पर हम आपको written courses as well as interview courses की daily live classes आपको conduct करवाते हैं recorded session मिलता है आपको study materials मिलते हैं doubt counter की facility आपके पास है सभी courses के full fledgbunders और test series हम provide आपको पहले से ही कर रहे हैं इस class की PDF आप हमारे blog telegram और हमारे app पर जाकर ले सकेंगे इस warranty code का आप use कर लें जिससे की आपको 10% का flat discount मिलता जाए और आप बहतरी तरीके से हमसे जोड़कर अपने तयारी कर सकें तो समय आ जाता है आज की review questions का मेरे खाल से आप सभी तयार हो तो पूरे जोश, होश के साथ आप सभी को हर questions का answer देना है तो काफी important इस बार की meeting रही है ओमकार जी अवेलेबल करा दी जाएगे ठीक है चलिए फटाफट बताईए 18th Inspector General Border Coordination Conference कहाँ पर आपकी held हुई और सभी बच्चों के बिलकुल right answer है option B, that is the Kolkata ठेक है, Kolkata विश्बंगौल में इसको आपका candidate किया गया जिसमें बांगलादेश का delegation और भारत का delegation जिसमें हमारे IS officer रहते हैं BSF के जितने भी IGs रहते हैं वो शामिल लेते हैं और दोनों ने एक दूसरे के border coordination को लेकर जो है इस बैठक में वो शामिल थे next question warship production superintendent conclave by Indian Navy organized at where New Delhi, Kolkata, Chennai, Dhaka जिए चली लगादार अंसर देते जाहिए आप से वे so the right answer of this question is option B that is the Kolkata Westphal ठेक है तो अब देखिए जो warship production superintendent की जो conclave थी mainly आपका submarine making पर आधारी थी वैसे यहाँ पर जितने भी हमारे destroyer, OPV, poverty होते हैं उन पर भी चर्चा की जाती है लेकिन submarine के technology पर सबसे ज़्यादा क्योंकि आप सभी जानते हो कि submarine किसी भी आपके 9 सेना का सबसे बड़ा एक अस्त्र होता है ठेक है तो उसमें कौन से technologies लग रही है जैसे जर्मनी से जर्मनी वाले भी आते हैं हाँ पर आपका submarine उसको build up करने हमारी MDL CSL उसको काम करती है अभी आप में देखा तर project 75 के तहज़ हमने total 6 scorpion class की submarine आपकी बनाई हुई थी next event exercise जोद अभ्यास 2022 conducted between India and which nation Qatar, UK, UAE या फिर अमेरिका exercise जोद अभ्यास भारत और किन देश के बीच में आपकी conduct हुआ करती है annually चले चले लगातार अंसर आप सभी के मिलने चाहिए और जहां तक मैं देख पा रहा हूँ अपने गिर्द की दिरिष्टी से आप सभी के अंसर बिल्कुल correct है and the right answer is the America तो देखिए American troops आ गई है अब देखिए इससे आप इस photo से क्या समझ सकते हूँ इसको मैं बड़ा कर देता हूँ थोड़ा आप अच्छे से देख पाओगे यह देख पाओगे मालो आप आर्बी में आप जॉइन हुए एरफोर्स में नेवी में और आपको exercise दूसरे देश में जाके करना है तो सबसे पहले आपका documentation verification होता है कि यह soldier इसी देश का है और जैसे मालो अमिर्का की soldiers और officers आए है तो अमिर्का की तरब से पहले से हमको list दे दी जाती है जैसे कि जो भी अधिकारी होते हैं सबसे पहले उसको मिलाते हैं कि हाँ यह यही है ठीक है फिर उनको रहने का कमरा जहां पर दिया जाता है ना हर शीजे उनकी की जाती है काफी बहतीरीन तरीके से इस बार की exercise को आपका conduct किया जाएगा अगला question है which edition of exercise योद अभ्यास 2022 इस conducting 15th, 16th, 17th या फिर 18th गिद्ध की तरह मुस्कान दिरिस्टी रखने चाहिए संजे क्योंकि जब आप की तैनाती हीली एरियास पर रहेगी या फिर आप जो है एरफोर्स में पाइलेट रहोगे तो दूर तक आप देख पाओ तो गिद्ध से हमको यह समझना चाहिए and the right answer is option D that is the 18th na 18th edition आपका इस बार conduct हो रहा है अगला आपका the 18th edition of India US exercise जुद अभ्यास is scheduled to be conducted in UP, UK, MF, JNK the 18th edition of exercise जुद अभ्यास is scheduled to be conducted in उत्तरपदेश, उत्तराखन, महरास्ट या फिर आपका जहुएन कश्मीर तो इसमें भी option B वाले की तादाथ काफी ज़्यादा है तो चलिए मैं आपको UK ले चलता हूँ वहीं पर आपका ये exercise कंड़िट किया जाएगा कुछ दिनों में एक दो दिन में आपके start हो जाएगी DAS has inducted a fleet of Tata, Nexon, Electric Vehicles Army, DRDO, Air Force, None of the above चलिए लागतार अंसर देते जाएए Which force has inducted a fleet of Tata, Nexon, Electric Vehicles टोटल 12 आपके वहिकल्स को इंड़िट किया गया है Tata, Nexon भी आपकी 10 लाग की तो मिलती है And the right answer is option C That is the Indian Air Force ठीक है? 10 लाग की एक है तो 12 कितनी की हो गई? 1 करोड 20 लाग की 1 करोड 20 लाग की यह हो गई फिर इसके बाद electric charging जो infrastructure create करना है उसकी भी cost आती है तो based हमको बनाना ही पढ़ेगा तब ही हम भैतर कर पाएंगे और जैसे Nokia का mobile आपके एकदम मजबूत रहता है न टैंक की तरह तगड़ा उसी तरीके से Tata, Nexon का भी security feature काफी high रहता है अगला आपका exercise हरिमाव शक्ती conducted between India and Malaysia, Maldives, Mongolia, Myanmar तो देखिए यहाँ पर आपको M4 दिख रहे हैं अब इन में से कौन सा M आपका correct है आपको पताना है चलिए, हरिमाव शक्ती so the correct answer is option A that is the Malaysia अब B वाले गलत हो गए ठीक है, A वाले आपके सही है Spangong Soh Lake is located in Kashmir, Ladakh, Urisa, Kochi चलिए, so the right answer is option B that is the Ladakh, अभी आप में देखा कि Eastern Ladakh की तरफ हमारी जो इंडियन आर्मी की इंजीनिर कोर है उन्होंने 450 टैंक्स और more than 22,000 ट्रूप्स के लिए शेल्टर आपका तयार किया है 3D printing technology के तहर जिससे कि हम अपने Eastern Ladakh की तरफ जो है अपने आपको और भी शक्तिचाली कर सकें पैंगॉंग सो लेक आप देखी पा रहे हो इस फोटो में आपका यहां पर आप देख लो और यह लेक नहीं लगता है कभी कभी समुद्र लगने लगता है इतना बड़ा लेक है ठीक है आइनस खुकरी इस टाइप आफ फ्रिगेट सम्मरीन, डिस्ट्रॉयर या फिर मिसाइल कॉर्विटी सभी को अंसर्स बता दे जाने है and the right answer of this question is the option D ठीक है इस टाइप आफ आफ मिसाइल कॉर्विटी आप दी इंडियन नेवी आइनस चीता इस डिस्ट्रॉयर ओपीवी सम्मरीन या फिर आपका लैंडिंग शिप टैंक आइनस चीता आइनस का मतलब क्या होता है इंडियन नेवल शिप ये डिस्ट्रॉयर है ओप्शोर पेटल वसल है सम्मरीन है या फिर आपका लैंडिंग शिप टैंक तो दा राइट अंसर इस option D या फिर आपका लैंडिंग शिप टैंक इन में से कौन सा बंदरगा भारत के वेस्टन कोस्ट में आपका लोकेट अंडिंग शिप टैंक इंसर अप्शन इस दी आप्शन ए डैट इस अ कांडला थेक है बागी सब तू इधर देखिए कोलकाता वाला वेस्ट बैंगौल में ना विशाका पत्नम मैंगलोर भी नीचे आ जाता है तो आपका ये कांडला है जिसको हम क्या कहते है दीन दयाल पोर्ट ट्रस्ट कहते है 2017 में इसका नाम आपका क्या कर दिया गया था रीनियम कर दिया गया था दीन दयाल उपाध्या कौन है ये बिजेपी के जंसंग बिजेपी के आपके लीडर थे और मुगल सराय स्टेशन का भी नाम बदल कर दीन दयाल उपाध्य स्टेशन आपका रख दिया गया है इंडिया पर्चेस बोईंग 737 फ्रॉम अमेरिका, स्वेडन, फ्रांस, नन अब देबो बोईंग 737 एक एरक्राफ्ट है जिसका यूज इंडियन एरफोर्स किया करती है तो इसको हमने किस देश से खरीदा है तो इसको हमने किस देश से खरीदा है तो इसको हमने किस देश से खरीदा है यह आपने यह एरफोर्स का यह एरक्राफ्ट काफी देखा होगा जब हमारे पास भारतवन एरक्राफ्ट नहीं था तो हमारे प्राइम मिनिस्टर इसी एरक्राफ्ट से आपका यातरा करते थी ठीक है इंडियन आर्मी फ्लैग कंसिस्ट कलर्स और डैस कलर्स बताईए इंडियन आर्वी का जो फ्लैग है उसमें कौन-कौन से कलर्स है चारो आप्शन्स आपकी सामने हैं अच्छे से पढ़ लीजे उसके बाद अपना अंसर बताईए आपकी तलवार भी बनी हुई है तो ये है आपका इंडियन आर्वी का फ्लैग बिश्केक इस दा क्याप्टल आफ इरान, कतर, UAE, किर्गिस्तान बिश्केक इन में से किसकी राजधानी है चलिए लगतार अंसर बताते जाहिए and the right answer is the किर्गिस्तान तो चलिए आपको किर्गिस्तान ले चलते हैं किर्गिस्तान हम कैसे चलेंगे पहले हमारा भारत है भारत के बाद आपका अफगानिस्तान पढ़ता है अफगानिस्तान के बाद तजाकिस्तान है राक्षिस्तान की उपर आपका किर्गिस्तान है ठेक है इनकी राजधानी आपके विश्केक है सेंटल एशिया की ये देशन लाइंड लॉग्ड देशन How the Earth Got Its Beauty Book is written by Anuradha Roy Sitaram Yachuri He is tracking Sudha Murthy Murthy So the right answer of this question is Option D. Sudha Murthy के गारा Is How the Earth Got Its Beauty इनोने लिखाए 2021 में पिछले साल इस बुक को लिखा था इनोने Duty, Honor, Courage Is the motto of Maratalite Infantry The Grenadiers, Rajput Regiment, Jat Regiment Duty, Honor, Courage इनने से किसका आपका motto है लगतार बताते जाएए And the right answer is Option A That is the Marathah Light Infantry College of Defense Management is located in Sikandrabad, Chennai, Noida, New Delhi चलिए, तेजी से आप सभी के अंसर्स आ रहे हैं लेकिन उतनी तेजी से आप Like नहीं दे रहे हो ठीक है, तो Like का बटन भी दबा के प्रेस करो पूरे जोश के साथ And the right answer is Option A Sikandrabad, ठीक है तो आप Sikandrabad तेलंगाना के थरफ चलेंगे तो आपको ये College of Defense Management में लेगा जो कि एक Tri-Services का एक Institute है Gagan stands for what तो देखिए, Gagan को किसी ने बनाया है? हमारी ISRO ने बनाया है तो Gagan का full form आप सभी को बताना है चलिए And the right answer of this question is the option C That is the GPS Geo Positioning System Added Geo Augmented Navigation System जिससे की आसानी से हमारी जो forces रहती हैं वो इस system का यूस करके अपने location को track कर पाती है What is the theme of the exercise का काड़ू 2022? इस बार की जो exercise का काड़ू Multination exercise का काड़ू Australia ने host की थी उसका theme क्या रहा? Free Indo-Pacific Region Partnership, Leadership, Friendship Always Ahead None of the above And the correct answer is option B That is the Partnership, Friendship and Leadership Which Indian Navy ship participated in GMX 2022 exercise? और कल वीडियो आ भी चुकी है GMX नहीं GMX के तो वीडियो मैंने काफी पहले बना दी थी उसके बारे मैंने आपको पढ़ाया भी था माला बार की वीडियो आपकी आ चुकी है इसी चैनल पर है आपकी देख लीजेगा उसको तो बताइए कि GMX exercise अभी जो जापान के साथ हुई थी उसमें इंडियन नेवी की तरफ से किस ship ने पार्टिस्पेट किया? गोमती मुंबाई, कोची, वाक्षी, डेली, कलवरी या फिर कदमत कवरती तो सभी के एंसर बिल्कुल करेक्ट हैं ऑप्शन दी इस राइट आइनस कदमत और आइनस कवरती पार्टिस्पेटिटिट इन दा जे मेक्स 22nd exercise, अपने SSB इंटर्वी की प्रिपेशन को करने के लिए आप सभी हमारे इस ओनलाइन इंटर्वी कोर्स में इंडोल हो सकते हैं इसकी लिंक नीचे description में दी गई है, समय आगए आज के question of the day का So today's question of the day is, you have to identify the event इस event को identify करना है, इसका answer कल के next session में देखेंगे So before you wind up, I again will tell these are the courses which are running by the SSB Crack exam Bundles and test series of all the courses are available in a very affordable price You can download the PDF of this class from our telegram and blog channel So visit there and get the PDF, those students who are interested in our courses they can use this wallet and code and get 10% flat discount Jai Hil and best of luck